हेलो, नमस्कार, वेलकम, सभी का स्वागत है अपने हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम काफ़ी अलग वैकेंसी की बात करने वाले हैं और एकदम सीधी वैकेंसी है। यहाँ पे आपको कुछ किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं देना, बस आपको यहाँ पे इंटरव्यू, आपकी जो सब्जेक्ट है, आपकी जो क्वालिफिकेशन है, उसके तहत यहाँ पे इंटरव्यू होगा, उसके अनुसार आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों हो जाएं तैयार, अगर आप एक नौकरी करना चाहते हैं ट्रेनर के रूप में तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी पोस्टें हैं, भारत के सभी स्टूडेंट इन पोस्टों पे आवेदन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आप एक किसी एक राज्य से निकली हुई है और एक ही राज्य के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं है ऐसा। भारत के सभी स्टूडेंट इन पोस्टों को देख सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। ये तीनों चीज़ एक ही है, बस मैं आपको समझा रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप लोग समझ सकें और इसमें अपनी अकॉर्डिंग समझ के आवेदन कर कर सकें। तो चलिए आज की इस अपडेट को शुरू करेंगे। यहाँ पे बिल्कुल ऑनलाइन अप्लाई होगा, परमानेंट होगी। स्टार्टिंग में सैलरी आपकी इतनी होगी, इससे अधिक तक आपकी सैलरी होने वाली है। यहाँ पे थंबनेल में आपको क्वालिफिकेशन का विवरण दिख ही गया होगा, अगर नहीं समझ में आया तो विज्ञापन भी अपन देख लेंगे। जैसे कि हम बात करें इसमें दसवीं की तो सभी, चाहे छोटी बड़ी कोई सी भी क्वालिफिकेशन हो, दसवीं की तो सब में मांगी जाती है, क्योंकि दसवीं के बाद ही आगे की क्वालिफिकेशन डिसाइड की जाती है। यहाँ पे मेन ITI है, फिर उसके बाद Diploma है और उसके बाद बीटेक है और उसके बाद पास आउट जो भी विद्यार्थी हैं इन गाइडलाइन के तहत तो आप लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं भारत की एक छोटी सी संस्था जिसमें लिमिटेड कम पोस्टें हैं, लिमिटेड वैकेंसी हैं, जिसमें आप लोग आवेदन करेंगे। तो ये देखिएगा, ये इसका ऑफिशियली विज्ञापन है जिसकी हम बात कर रहे हैं। ये करीबन दो पेज का विज्ञापन है जिसमें क्वालिफिकेशन, सैलरी सब कुछ निर्धारित की हुई है। अब इसमें देखेंगे क्या ये गवर्नमेंट है। ऑफिशियली वेबसाइट की मैं बात करूँ, प्रूफ के साथ दिखाने की बात करूँ तो ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है। यहीं से आप लोग इस फॉर्म को सबमिट कर पाएंगे और यहीं से इस फॉर्म को सबमिट करके इसके ऑफिशियली एड्रेस पे भेज पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिएगा, विज्ञापन की मैं बात करूं तो आप लोग ये विज्ञापन देख सकते हैं जिसमें आप लोग आवेदन करेंगे, जिसमें आप लोग application are you invite for candidate, जो इंटरेस्टेड विद्यार्थी है ट्रेनर के रूप में इस इस कंपनी में आवेदन कर सकते हैं। छः मंथ के लिए आपको एक परमानेंटली यानी कि वर्कर ट्रेनर के रूप में रखा जाएगा। उसके बाद थ्री ईयर के बाद आपको इसमें तीन साल के लिए फिर आपको परमानेंट भी किया जाएगा। यहाँ पे देखिएगा, आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। 15 अगस्त तक इसमें ऑफिशियली एड्रेस पे जाके पीडीएफ या अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान से सुने और ध्यान से क्लियर करें। आप लोग application apply will be candidate can जो इसकी पोस्ट हैं उनके तहत आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे तो आप इसके ऑफिशियली एड्रेस पे जाके जमा करवा सकते हैं। एड्रेस की बात हम करें तो ये देखिएगा, इसका ऑफिशियली एड्रेस भी आप लोगों के सामने है। बस आपको विज्ञापन सही तरीके से देखना है। आपको फॉर्म भरने के दो तरीके होंगे। आपके डॉक्यूमेंट्स के जो फॉर्म हैं पीडीएफ बनाए उनकी, और पीडीएफ बना के इस मेल पे भेज सकते हैं। सिंपल है, किसी प्रकार का कोई एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगा, बिल्कुल सिंपल है। तो आप ये काम भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखें, सबसे पहले ट्रेनिंग इंजीनियरिंग, जिसके लिए बीई बीटेक की क्वालिफिकेशन मांगी है सिक्सटी परसेंट पास आउट के साथ, मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस अप्रेंटिस के साथ। अगर आप बीटेक पास आउट हैं तो आप वन ईयर की अप्रेंटिस के साथ इसमें आवेदन कर सकते हैं। बारह हज़ार रुपये आपको सैलरी के रूप में दिए जाएंगे। पोस्ट इसमें बीटेक वालों की सिर्फ चार पोस्टें अपडेट कराई गई है। आगे हम बात करें, एक और पोस्ट है ट्रेनर टू की, जिसमें भी बीटेक की क्वालिफिकेशन मांगी गई है, जिसमें एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। अगर है तो आप इसमें लगा सकते हैं। तेरह पोस्ट इसमें अपडेट कराई गई है। अब इसमें थ्री ट्रेनर की बात करें तो यहाँ पे diploma in mechanical engineering with first class और ITI ड्राफ्टमैन की, मैकेनिकल की एन ए सी के तहत इसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं। वन ईयर का एक्सपीरियंस जो किसी भी डिवीज़न से, किसी भी क्षेत्र से आपके पास है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नौ हज़ार रुपये आप सैलरी के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। चार पोस्ट इसमें दी हुई है। तो दोस्तों दो वैकेंसियाँ, यानी कि बात करें हम तेरह और इसमें करीबन सत्रह पोस्टें तो बीटेक वालों विद्यार्थी की हैं, बाकी इक्कीस जो चार पोस्ट हैं वो Diploma और ITI वाले विद्यार्थी की पोस्ट हैं। बात करें टोटल इक्कीस पोस्ट हैं। आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, महिला और पुरुष दोनों ही इसमें आवेदन कर सकते हैं। ITI की हम बात करें तो ITI के लिए इसमें ड्राफ्टमैन की और ड्राफ्टमैन के साथ मैकेनिक की पोस्टें इसमें दी हुई है। तो ये ध्यान में रखें और तभी इसमें अप्लाई करें। तो दोस्तों किसी प्रकार का कोई एप्लीकेशन नहीं है, किसी प्रकार की कोई एग्जाम नहीं है, बिल्कुल सीधी भर्ती है। आप सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स की पीडीएफ बनाना तैयार कर दें और तैयार करके आप इसके ऑफिशियल एड्रेस पे भेज दें। कुछ नहीं, मेल आईडी आपको नीचे दी जाएगी या फिर खुद आप इसकी मेल आईडी ले सकते हैं और इस पे आप अपना मेल, अपने डॉक्यूमेंट्स की पीडीएफ इसके ऑफिशियली एड्रेस पे भेज सकते हैं। अब बात करें विज्ञापन के बारे में तो यहाँ से ये देखिएगा, पहले लाइन में ही आपको ये दिख रहा होगा जो न्यू रिक्वायर्ड ट्रेनर की पोस्ट हैं। मैं फिर से आपको थोड़ा सा पूरे प्रॉपर तरीके से दिखाऊं तो ये देखिएगा, ये आप लोगों के सामने जो लाइन अंडरलाइन है, जिस लाइन में ये कर्सर ऊपर नीचे हो रहा है तो ये कर्सर पे आपको क्लिक करना है और एप्लीकेशन आपके सामने उपलब्ध होगी। देखिएगा ये एप्लीकेशन का फॉर्म है, इस फॉर्म को सबमिट करके आपको भेजना होगा। कैसे भेजना है, ये ईमेल पे भेजना है। आप डाक के ज़रिए भी भेज सकते हैं, लेकिन सबसे बेटर होगा आप ईमेल पे भेजें, क्योंकि आपको यहाँ पे पूरा बेनिफिट मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगली वैकेंसी के साथ न्यू शुरुआत करेंगे। अगर एक वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you, जय हिंद।